हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। सेंट्रल गवर्नमेंट की PERMANENT VACANCY शिक्षक भर्ती का नया विज्ञापन जारी किया गया है, जिसमें graduate pass candidate, B.Ed pass candidate आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर दो ऑप्शन हैं आप लोगों के लिए विज्ञापन में। आपने जो है ग्रेजुएशन एक खास सब्जेक्ट में अगर आपने पढ़ाई की है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, और B.Ed वाले तो आवेदन करेंगे ही। कोई भी सी टेट या टेट जो है इसमें नहीं मांगा गया है। SALARY की यदि हम बात करें 25,500 बेसिक पे रहेगी और 81,100 तक इसमें SALARY रहने वाली है। SALARY के साथ में जो है बहुत सारी सुविधाएँ भी जो है आप लोगों को इसमें मिलेगी, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट की PERMANENT JOB रहेगी। तो चलिए देख लेते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर जो एडवर्टीज़मेंट बिल्कुल जारी किया गया है, 7 जुलाई से ही जो है आवेदन स्टार्ट हो जाएँगे। आयु सीमा में भी छूट दी गई है, ज़्यादा फीस भी नहीं लग रही है। जनरल कैटेगरी, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस मात्र 100 रुपये है और बाकी कैटेगरी की कोई भी फीस नहीं है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट पर जो एडवर्टीज़मेंट है 7 जुलाई से जो है वो आवेदन स्टार्ट हो चुके हैं, यानी कल से ही जो है आवेदन की प्रक्रिया स्टार्ट हो चुकी है। क्लोजिंग date 5 अगस्त 2024 रहने वाली है। टोटल नंबर ऑफ vacancy की यदि हम बात करें तो कुल जो है 112 पदों पर ये PERMANENT VACANCY जारी की गई है, जिसमें मेल कैंडिडेट 37 vacancy अनरिजर्व की हैं, 15 एससी की, 7 एसटी कैटेगरी की, ओबीसी की 24 है, ईडब्ल्यूएस की 13 है, कुल 96 हैं पद। फीमेल कैंडिडेट के 6 अनरिजर्व कैटेगरी के हैं, एससी के 3 हैं, एसटी की एक vacancy है, ओबीसी की 4, ईडब्ल्यूएस की 2 और कुल जो है इसमें 16 पद हैं फीमेल कैंडिडेट के लिए। SALARY की यदि हम बात करें तो ये जो है टीचर की vacancy जिसमें SALARY आपकी रहेगी level 4 in the pay matrix rupees 25,500 basic pay 81,100 तक, ठीक है, एज पर 7 सीपीसी। काफ़ी अच्छी जो है SALARY रहेगी। इसके साथ साथ और भी जो है इसमें आप लोगों को जैसे कि एचआरए है, फ्री मेडिकल फैसिलिटी है, ट्रांसपोर्ट अलाउंसेज है, लीव ट्रैवल कंसेशन है, ठीक है, राशन है, तो और भी जो है इसमें सुविधाएँ हैं वो आप देख सकते हैं। एलिजिबिलिटी कंडीशन जो है इसमें एज लिमिट सबसे पहले दी गई है 22-25 ईयर। आयु सीमा में छूट कैटेगरी वाइज दी गई है, नीचे आप लोगों को दिखा देती हूँ कितनी छूट है। एस सी एस टी 5 साल की छूट है, ओबीसी 3 साल की है, non creamy layer. Ex serviceman unreserved general category की 3 साल है और ओबीसी 6 साल, एस सी एस टी 8 साल की छूट है, ठीक है।
क्वालिफिकेशन आप चेक कर लें, जैसा कि मैंने आपको बताया कि टेट या सी टेट कुछ भी नहीं मांग रहे हैं। आयु सीमा जो है कैलकुलेट होगी आपकी 6 अगस्त 1999 से लेकर आपकी बर्थ date 5 अगस्त 2024 तक होनी चाहिए, ठीक है। अगर आप इसके अंदर आ रहे हैं तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। एजुकेशनल एंड अदर क्वालिफिकेशन में इसमें कहा गया है कि आपने किसी भी सब्जेक्ट से ग्रेजुएशन किया हुआ है और B.Ed हैं तो आप तो इसमें अप्लाई कर ही सकते हैं। इसके अलावा आपने अगर B.Ed नहीं किया है, psychology आपने एक सब्जेक्ट के रूप में पढ़ा है तो भी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है, बिना B.Ed के। तो ये दो ऑप्शन हैं, आप देख लें। vacancy जो है ITBP की तरफ से है, ministry of home affair, government of India. पद का जो नाम है head constable education and stress counsellor का पद है। इसमें job कहाँ लगेगी तो आप लोगों को बता दूं कि भारत में किसी भी राज्य में आपकी job लग सकती है, विदेश में भी लग सकती है। और ये जो vacancy है कुछ समय के लिए टेम्परेरी रहेगी, उसके बाद जो है वो PERMANENT हो जाएगी, ठीक है। ग्रुप सी की पोस्ट है, 24 पेजेस की ये पीडीएफ फाइल है। इम्पॉर्टेंट जो आपको फॉर्म अप्लाई के लिए जानना ज़रूरी है वो मैं आप लोगों को बता दूंगी। सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा तो फिजिकल स्टैंडर्ड्स जो है इसमें हाइट, चेस्ट, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको देखनी है। उसके बाद जो है मेडिकल स्टैंडर्ड रहेगा जिसमें आईसाइट जो है आपकी चेक होगी। नेक्स्ट जो सिलेक्शन प्रोसेस में रहेगा आपका रिटन test, क्योंकि ये सेंट्रल गवर्नमेंट की PERMANENT VACANCY है तो इसमें जो एग्ज़ाम रहेगा तो एग्ज़ाम सेंटर जो है हर राज्य में रहेंगे, तो आप अपने राज्य में ही जो है जब आप फॉर्म अप्लाई करेंगे तो सेंटर वही डालें। कैसे अप्लाई करना है ये प्रोसेस है। फीस जो है सौ रुपये है अनरिजर्व कैटेगरी, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की। बाकी जो कैटेगरी है तो कोई फीस नहीं है। SC, ST, female, female candidate की भी जो है कोई फीस नहीं है, एक्स सर्विसमैन की भी कोई फीस नहीं है। ऑनलाइन एप्लीकेशन आपको बता दिया 7 जुलाई से लेकर 5 अगस्त तक चलने वाले हैं। सिलेक्शन प्रोसेस जो है इसमें दिया गया है। सिलेक्शन प्रोसेस मैंने आप लोगों को बता दिया। पहले फिजिकल एफिशिएंसी test रहेगा, मेल कैंडिडेट का अलग दिया गया है, फीमेल कैंडिडेट का अलग दिया गया है। नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, आपका आगे जो एग्ज़ाम रहेगा, ठीक है, यहाँ पर आप लोगों को दिखा दूँ, no negative marking in written examination. 100 marks का क्वेश्चन paper रहेगा। syllabus क्या रहेगा वो भी मेंशन किया गया है। सब्जेक्ट इंग्लिश हिंदी, आपके सामान्य इंग्लिश, सामान्य हिंदी और दोनों ही भाषाओं में जो है जनरल अवेयरनेस, दोनों ही भाषाओं में मैथ्स रहेगी। psychology के 60 क्वेश्चन रहेंगे।
syllabus psychology का क्या रहेगा, psychology पढ़ी है तो आपके लिए और भी जो आसान हो जाएगा, जिन्होंने नहीं पढ़ी है syllabus आप देख लें। 60 मार्क्स के जो है आपके इसमें क्वेश्चन रहेंगे। Minimum cut off percentage of marks for qualifying in written examination, तो इसमें जो है अनरिजर्व कैटेगरी, ईडब्ल्यूएस और एक्स सर्विसमैन 35% जो है वो लाना ज़रूरी है। S C, S T, O B C category को रिटर्न में 33% जो है वो लाना ज़रूरी रहेगा, क्वालिफाइंग ही रहेगा। There will be no negative marking, कोई नेगेटिव मार्किंग भी नहीं है, ठीक है। उस रिटन एग्जाम रहेगा, उसके बाद जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और ये पूरा जो है एडवर्टीजमेंट है। जो भी ज़रूरी चीज़ें हैं फॉर्म अप्लाई करने के लिए वो मैंने आप लोगों को बता दिया है। सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर चले आएँ और ऑफिशियल वेबसाइट में आप लोगों को जैसे ही होम पेज पर आएंगे, इसमें जो है बीच में ही दिखाई दे रहा है news, तो व्यू ऑल news, इसमें एडवर्टीजमेंट आपको दिखेगा, advertisement for recruitment for the post of head constable education and stress counsellor 2024। इस पर बस क्लिक करना है आपको और ये पूरा जो है 24 पेजेस की पीडीएफ फाइल आपके सामने होगी। फॉर्म जब भी अप्लाई करते हैं आपको ये पूरे ही जो है वो पढ़ने हैं, बिना पढ़े फॉर्म फिल नहीं करना है। आप कहीं पर भी फॉर्म अप्लाई करते हैं पूरा पढ़ें, ठीक है। जो भी ज़रूरी बातें होती हैं वो तो मैं आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बताती हूँ। ऑल इंडिया job है ये, कहीं पर भी जो है आप लोगों को इसमें लगाया जा सकता है, तो ये आप देख लें, ठीक है। शिक्षक भर्ती है ये, एजुकेशन एंड स्ट्रेस काउंसलर पद का नाम है। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.